Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपसे ऐसे Plants से शेयर करूंगी जिनको हम डिवाइड करके एक से दो, दो से चार बहुत से Plants जो हैं वो बना सकते हैं। और इन पौधों की कटिंग्स भी लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, और क्योंकि इनकी जड़ों से ही बहुत सारे बेबीज़ प्लांट जो है वो निकलते रहते हैं, जिनको सेपरेट करके हम बहुत सारे प्लांट जो है वो बना सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप ये स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये एग्लोनिमा का प्लांट है। और ये आप देखिए, ये मैंने कुछ टाइम पहले ही अपने गार्डन में ऐड करा हुआ था। रिपोर्टिंग के टाइम पर ये मैंने चेक करा कि इसके एक पौधे के साथ एक पौधा बिल्कुल इसके साथ अटैच था, जिसको मैंने सेपरेट करके इसको अलग-अलग पॉट में मैंने शिफ्ट कर दिया। ये पौधा नर्सरी में भी काफ़ी कॉस्टली भी मिलता है। एग्लोनिमा की जितनी वेराइटीज़ होती हैं फ्रेंड्स, सभी कॉस्टली होती हैं, लेकिन अक्सर हमें एक के साथ एक पौधा जो है वो फ्री का मिल जाता है। तो आप भी इसी तरह से इनको सेपरेट करके अपने ढेरों पौधे जो हैं वो टाइम टू टाइम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है ड्रेसिना। ड्रेसिना भी बहुत ही खूबसूरत इंडोर ऑर्नामेंटल प्लांट होता है। और वैसे आप देख सकते हैं मैंने इनको बिल्कुल अपने टेरेस पर रखा हुआ है। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं और इनके भी पौधे जो हैं टाइम टू टाइम जो है वो निकलते रहते हैं, छोटे-छोटे प्लांट जो हैं वो, तो आप उनको भी सेपरेट करके बहुत सारे पौधों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके प्लांट के साथ छोटे-छोटे से बेबीज़ प्लांट जो है वो निकले हुए हैं और इनको कटिंग से ग्रो करना भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है, जो मैंने आप सब फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करा हुआ है। यहाँ से मैंने एक छोटी सी कटिंग काटी थी, ये देखिए इस पर अब दो दो ब्रांचेस निकली हुई हैं और ये कटिंग जो है ये भी बहुत ही अच्छे से चल रही है। तो ये पौधा भी बहुत ही मल्टीप्लाई। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो पौधा आप देख रहे हैं इसे ऑक्सैलिस ट्रायंगुलरिस कहा जाता है, इसे बटरफ्लाई प्लांट भी कहा जाता है। ये भी पौधा नर्सरी में कॉस्टली ही मिलता है। ये पौधा बल्ब से ग्रो किया जाता है और अगर आप इस पौधा, अगर आपका पौधा भी बुशी है तो आप इस पौधे के बल्ब को division से अलग करके एक अनदर प्लांट जो है वो बना सकते हैं। थोड़ा ये पौधा डेलिकेट होता है, आप इसे मॉर्निंग की सनलाइट वाली जगह में रख सकते हैं। इसमें छोटे-छोटे पिंक कलर के फ्लावर्स भी ब्लूम करते हैं जो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इसी पौधे से मैंने कुछ बल्ब जो थे वो division करके मैंने अलग पॉट में मैंने डाल दिए और इससे मैंने एक और पौधा जो है वो फ्री में बना लिया। तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। अगर आपके पास भी ये पौधा है तो आप इसको बल्ब से division करके अनदर प्लांट जो है फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं ये भी एग्लोनिमा की ही एक वेराइटी है और ये देखिए इसके भी एक पौधे के साथ एक पौधा बिल्कुल साथ में लगा हुआ है, तो जिसको सेपरेट करके हम इसको अलग पॉट में जो है वो शिफ्ट कर देंगे। ऐसे बहुत बार होता है कि जब हम कोई नया पौधा नर्सरी से लेकर अपने गार्डन में आते हैं तो उनके भी एक पौधे के साथ एक छोटा सा पौधा जो है वो अटैच होता है, जिनको सेपरेट भी कर सकते हैं। या हमारे बहुत से ऐसे पुराने Plants होते हैं जो बड़े बुशी होते हैं और उनके टाइम टू टाइम बहुत सारे बेबीज़ जो है वो Plants निकलते रहते हैं, जिनको सेपरेट करके आप बहुत सारे पौधे जो है वो बना सकते हैं, वो भी विदाउट कटिंग लगाए। स्पेशली इस गर्मी में जब हमारी कटिंग जब नहीं लगती है तो हम इस तरह से बड़े ईजीएस्ट वे में ढेरों पौधे जो है फ्री के बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इनको भी अलग करके मैंने इन पॉट्स में शिफ्ट कर दिया हुआ है और वाटरिंग जो है वो मैंने अच्छे से इसमें कर दी हुई है और कुछ दिन के लिए मैं बिल्कुल इसको थोड़ा सा शेडी एरिया में रखूँगी, बाद में इनको मनचाही लोकेशन में रख सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पर ये देखिए, ये भी एक बहुत ही खूबसूरत इंडोर फ्लावरिंग प्लांट है जिसे पीस लिली कहा जाता है फ्रेंड्स। और ये देखिए मॉर्निंग का टाइम है तो मैंने अभी अभी इन पौधों को मिस्टिंग और इनको वाटरिंग वगैरह जो है वो करी हुई है। पीस लिली में मेरे फ्लावरिंग जो है वो भी स्टार्ट हो चुकी हुई है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं बहुत ही सुंदर फ्लावर्स इसके खिले हुए हैं और इन्हीं से ही ढेरों पौधे जो है इसके आगे पीछे निकल जाते हैं और इनके बेबी Plants होते हैं। इनको वैसे कटिंग से भी हम इजली ग्रो कर सकते हैं और इनको, इनके जो बेबी Plants हैं उनको भी रूट से अलग करके हम अनदर फ्री का एक प्लांट जो है वो बना सकते हैं। तो ये भी बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट होता है और बहुत ही इजी टू केयर भी होता है फ्रेंड्स। लो लाइट में ये ग्रो होने वाला प्लांट होता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पर ये देखिए, ये है बोस्टन फन और बोस्टन फन को भी इजली हम घर बैठे एक, एक से दो, दो से चार पौधे जो हैं वो आराम से बना सकते हैं। और ये भी बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट होता है फ्रेंड्स और इसको ह्यूमिडिटी काफ़ी पसंद होती है। तो इसके भी जब ये पौधा मेच्योर हो जाता है तो इसके भी बहुत से बेबी Plants निकलते रहते हैं, जिनको टाइम टू टाइम आप इनको अलग अगर अलग करें तो आप भी इनका जो फ्री का एक प्लांट जो है वो बना सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए, इसी प्लांट के साथ एक छोटा सा बेबी प्लांट निकला था जिसको मैंने अलग करके एक छोटे से पॉट में मैंने डाल दिया हुआ है और अब ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। फ्रेंड्स स्पाइडर प्लांट को भी इजीली सेपरेट करके आप बहुत सारे पौधे जो हैं वो बना सकते हैं। फर्स्टली तो इसके रनर्स को भी अगर आप कट करके किसी मट्टी में लगा दें तो ये भी पौधा, एक पौधा आपका फ्री में तैयार हो जाता है। और सबसे जो ईजीएस्ट वे होता है फ्रेंड्स इसको मल्टीप्लाई करने का, इसके पौधे के साथ बहुत छोटे छोटे Plants जो हैं वो अपने आप टाइम टू टाइम निकलते रहते हैं, जिनको अगर आप अलग करें तो बहुत सारे Plants जो है वो घर बैठे बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये भी छोटा सा एक बेबी प्लांट था जिसको मैंने इस छोटे से बॉल में डाल दिया, तो अब इसकी भी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है। तो इस पौधे को भी मल्टीप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। फ्रेंड्स ये है कम देखभाल में चलने वाला हौरथिया प्लांट और ये पौधा भी मात्र सौ रुपये में मैंने एक छोटा सा बेबी प्लांट लेकर आई थी और अब आप ये देख सकते हैं, जिसके चलते मैंने कुछ Plants फ्री के बना लिए। फ्रेंड्स ये पौधा बहुत ही ज़्यादा बेबीज़ प्रोड्यूस करता है। अगर हम इन बेबीज़ को अलग करें तो फ्री में हम कितने प्लांट जो हैं वो बना लेंगे। और ये एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है फ्रेंड्स, ये बहुत ही कम देखभाल और कम पानी में चलने वाला permanentplants होता है। तो इस पौधे को भी आप फ्री में घर बैठे एक से दो, दो से चार, ना जाने कितने पौधे फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है एंथोरियम प्लांट। एंथोरियम एक इंडोर फ्लावरिंग प्लांट होता है और ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। फ्रेंड्स ये हमारे पीस लिली फैमिली से बिलोंग करता है। इसके फ्लावर्स कुछ कुछ देखने में हमारे पीस लिली फ्लावर्स की तरह होते हैं।
और इनको भी rootdivision से, कटिंग से हम इजीली प्रोपोगेट कर कर सकते हैं। और ये पौधा भी नर्सरी में काफ़ी कॉस्टली मिलता है। तो इसका एक पौधा मैं लेके आई थी, जिसके चलते मैंने दो Plants जो थे वो फ्री के बना लिए, क्योंकि एक पौधे के साथ मुझे फ्री में एक पौधा अटैच्ड में मिला था। तो जिसके चलते एक पौधा तो नर्सरी वाले पॉट में ही मैंने रहने दिया और एक पौधा मैंने इस डीआईवाई में शिफ्ट कर दिया। तो है ना, घर बैठे हमने कैसे एक से दो, दो से चार पौधे फ्री में बना लिए। और ये बहुत ही ईजिएस्ट वे होता है फ्रेंड्स कि कटिंग ग्रो करने में हम कटिंग को ग्रो होने तक का इंतज़ार भी नहीं करना पड़ता और rootdivision से अलग करके हम ढेरों पौधे जो है एक्टिव जो है वो हमें एकदम से मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है लक्ष्मी कमल का प्लांट। जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, ये एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है जिसके साइड्स पर कितने ज़्यादा छोटे-छोटे बेबीज प्लांट जो है वो निकले हुए हैं। इन बेबीज प्लांट को अगर आप अलग करें तो आप कितने सारे पौधे जो हैं वो फ्री के बना सकते हैं। जैसे ये देखिए, ये भी मैंने एक अलग से निकाल कर एक फ्री का प्लांट जो है वो बना लिया हुआ। तो ये भी बहुत ही खूबसूरत होता है फ्रेंड्स, और ये बहुत ही हार्डी सकुलेंट होता है। आपके समर में भी ये पौधे जो हैं वो सर्वाइव हो जाते हैं। और फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरा एक ग्रीन वाला स्पाइडर प्लांट है, जो देखिए कितने ज़्यादा जो है वो रूट बाउंड हो चुका हुआ है। इसके साथ कितने सारे जो बेबीज़ प्लांट है वो निकले हुए हैं और इनको मैं अब अलग करके ढेरों पौधे जो है वो फ्री के बना लूँगी। चाहे आप इनको छोटे-छोटे पॉट्स में लगाएं, हैंगिंग बास्केट में लगाएं, तो ये बहुत ही खूबसूरती के साथ आपके गार्डन में बने रहेंगे। और ये एक बेस्ट एयर प्यूरिफाइंग प्लांट होता है फ्रेंड्स। तो आप भी इसी तरह से करते हैं अपने पौधों को rootdivision से अलग करके बहुत ज़्यादा पौधे जो है फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं इसे सेंसवेरिया प्लांट कहा जाता है और ये भी बहुत ही खूबसूरत इंडोर एयर प्यूरिफाइंग प्लांट होता है। काफ़ी हार्डी वेराइटी होती है फ्रेंड्स, थोड़ा सा स्लो ज़रूर ग्रोथ करता है बट ये बहुत ही हार्डी होते हैं। इंडोर आउटडोर दोनों ही जगह आप इस पौधे को लगा सकते हैं। और इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ भी होती हैं, dwarf, long, variegated and green, बहुत सारी वेराइटीज़ में ये पौधा मिलता है। और इस पौधे को के भी बहुत सारे बेबीज़ जो है वो टाइम टू टाइम प्रोड्यूस करता रहता है, जिनको अलग करके आप बहुत सारे पौधे जो है घर बैठे फ्री के बना सकते हैं। और समटाइम इतने ज़्यादा Plants हो जाते हैं कि हम इनको लगाते लगाते ही थक जाते हैं और हमारे पास पॉट्स की भी कमी हो जाती है। तो ये भी बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ज़्यादा मल्टीप्लाई होने वाला प्लांट होता है। फ्रेंड्स, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो बहुत ही कम देखभाल में सालों साल आपके गार्डन में चलते रहते हैं और बहुत सारे वो बेबीज़ भी प्रोड्यूस करते रहते हैं, जिनमें से एक प्लांट है ये वेरीगेटेड रिबन ग्रास। ये भी बहुत ही खूबसूरती के साथ आपके छोटे-छोटे पॉट्स में, आपकी हैंगिंग बास्केट में चलते रहेंगे। और ये वेरीगेटेड वेराइटी है, इसको भी आप इनको rootdivision से अलग करके बहुत सारे पौधे जो हैं वो मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और ये छोटे-छोटे पॉट्स में, छोटे-छोटे बॉटल्स में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो ये पौधे भी इस टाइम पर आप इनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, सिंगोनियम बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्लांट होता है आपके इंडोर gardening के लिए और इसको भी प्रोपोगेट करना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। रूट से भी आप इनको बिल्कुल अलग कर सकते हैं या फिर इसको कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। सिंगल एक नॉड एरिया से इसके लीव्स को सिंपल पानी में डाल दीजिए तो ये भी बहुत ज़्यादा प्लांट्स जो है वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं, जिनको आप अलग अलग स्टाइलिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये मेरा एक अनदर लेडी पाम का प्लांट है जो कि अब बिल्कुल रूट बाउंड हो चुका हुआ है और काफ़ी बुशी भी है, तो इसको भी हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं इस टाइम पर। और यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इसके कितने सारे बेबीज़ प्लांट्स निकले हुए हैं जिनको मैं अलग करूँ तो बहुत ज़्यादा पौधे जो है वो बन जाएंगे। इतने पॉट्स भी मेरे पास अवेलेबल नहीं है कि मैं इनके पौधों को मैं लगा सकूँ। और ये देखिए इसके रूट बॉल को मैंने बिल्कुल पॉट से बाहर निकाला हुआ है। यह अब आप देख सकते हैं कितना पैक हो चुका हुआ है। और इसके एक एक प्लांट को मैं थोड़ा सा अलग कर रही हूँ। हालांकि मैं सारे पौधे तो नहीं निकालूंगी, लेकिन हाँ एक पौधा मैं निकाल के मैं थोड़ा सा अलग उनको कुछ पौधे जो हैं वो शिफ्ट कर रही हूँ। और इनको निकालना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो ये पौधे भी बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होते रहते हैं। अगर आप एक पौधा लेकर आएंगे, ये पौधा भी नर्सरी में आपको अस्सी से सौ रुपये में मिल जाएगा, लेकिन एक बार अगर आप ये पौधा अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो ये भी बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होता है।
फ्रेंड्स, चेन प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और इनको भी प्रोपोगेट करना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। थ्रू कटिंग से, थ्रू इसके जो बेबी प्लांट्स निकलते रहते हैं उनको भी अलग करके आप बहुत सारे पौधों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए मैंने बहुत सारे पौधों को कटिंग से भी लगाया हुआ है और इसके अलावा इसके बहुत सारे बेबीज़ जो है वो अपने आप प्रोड्यूस होते रहते हैं, जिनको अलग करके आप बहुत सारे पौधे जो हैं वो फ्री में बना सकते हैं। और ये भी बहुत ही खूबसूरती के साथ आपके इंडोर चलते रहेंगे। और इनको तेज़ धूप में मत रखिएगा क्योंकि इनकी जो लीव्स हैं वो बिल्कुल ब्लैक पिगमेंटेशन आ जाएगी, जो देखने में बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं लगेगी। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर ये देख रहे हैं कि ये मेरा बोट लिली का प्लांट है जो देखने में कितना ज़्यादा बुशी हो चुका हुआ है और इसके अलावा ये देखने में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। और इसी के चलते मैंने बहुत सारे पौधों को प्रोपोगेट किया हुआ है थ्रू कटिंग से भी, और इवन कि इसके छोटे छोटे बेबीज़ निकलते रहते हैं जिनको टाइम टू टाइम मैं अलग करके दूसरे पॉट में शिफ्ट कर देती हूँ। तो इसी तरह से मैं घर बैठे बहुत सारे पौधे जो है वो फ्री में बना लेती हूँ। और ये देखिए, ये इसकी अनदर वेरीगेटेड वेराइटी है जिसको मैंने हैंगिंग पॉट में लगाया हुआ है, तो इसको भी सेम प्रोसेस में हम प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो ये भी दोनों ही वैरायटीज़ बहुत ही खूबसूरती के साथ सालों साल आपके गार्डन में बनने वाले पौधे हैं। और फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे को प्रोपोगेट करना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है वो है अगेव प्लांट। और ये देखिए, ये भी मेरा एक रूट बाउंड हो चुका हुआ एक अगेव का प्लांट है। तो ये भी बहुत सारे बेबीज़ प्रोड्यूस करता रहता है, बहुत ही हार्डी प्लांट है। आउटडोर इंडोर दोनों ही जगह आप इसको रख सकते हैं। थोड़े से कांटे इनमें रहते हैं तो बी केयरफुल जब आप इनके साथ वर्क करें, तो इनको भी आप पौधों को मल्टीप्लाई जो है वो कर सकते हैं। और ये देखिए, ये है मोंडोग्रास, इनको भी आप इनके बेबी प्लांट जो है वो अलग करके बहुत सारे पौधे जो हैं वो फ्री के बना सकते हैं। और ये भी मेरा एक रूट बाउंड हो चुका प्लांट है। और ये देखिए कितने सारे इसके बेबीज़ जो हैं वो अटैच्ड हैं, जिनको मैं अलग करूँ तो मेरे पास इतने पॉट्स भी नहीं हैं। और इसके अलावा फ्रेंड्स ये देखिए, ये है रेन लिली के बल्ब और ये मेरा एक रूट बाउंड हो चुका हुआ एक रेन लिली का प्लांट है जिसके साथ कितने सारे बल्ब जो हैं वो निकल रहे हैं। और इनको भी अगर मैं अलग ग्रो करूं तो बहुत सारे जो इनके पौधे हैं वो रेडी हो जाएंगे। और एमरेलिस लिली को भी बल्ब से प्रोपोगेट करना बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। और फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैंने आपसे ऐसे पौधे शेयर करे हैं जिनको rootdivision से अलग करके आप बहुत ढेर सारे पौधे घर बैठे फ्री में बना सकते हैं। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आने वाली मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो देखने के लिए आप सब फ्रेंड्स का बहुत बहुत शुक्रिया।